Realities का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में ही सीख लेते हैं। Realities जो है वो रियलिटी का प्लूरल होता है, यानी कि एक से ज़्यादा रियलिटी को हम Realities कहते हैं। और रियलिटी का अर्थ होता है वास्तविकता, असलियत, हकीकत, सत्यता, सच्चाई, सत्य, सच, वास्तव या यथार्थ। तो एक से ज़्यादा वास्तविकताओं, असलियतों, हकीकतों को हम Realities कहते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वह जीवन की वास्तविकताओं से जागी, तो आप कहेंगे she awoke to the realities of life, she awoke to the realities of life. या अगर आप ये कहना चाहें कि आपको वास्तविकताओं की कल्पना करनी चाहिए, तो आप कहेंगे you must envisage realities, you must envisage realities. या अगर आप ये कहना चाहें कि वे राजनीतिक वास्तविकताओं से भली भांति परिचित थे, तो आप कहेंगे he was lucidly aware of political realities, he was lucidly aware of political realities.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।